Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग चंडीगढ़ का पीजीटी का जो एग्ज़ाम अभी रिसेंटली हुआ है उस क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे। इससे पहले जो हमने dsssb के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज चला रखी थी उसको हम कंटिन्यू रखेंगे, लेकिन पहले हम चंडीगढ़ का ये रीसेंट एग्ज़ाम डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि इससे हमें रीसेंट क्वेश्चंस का पैटर्न जो है वो समझ आएगा। अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम economics by DD है। वहाँ पर जो भी टॉपिक हम चैनल के ऊपर डिस्कस करते हैं आप लोगों को उसकी पीडीएफ मिल जाएगी। आप लोगों को पता है चंडीगढ़ का ये जो एग्ज़ाम है ये अभी संडे को हुआ है इकोनॉमिक्स का, और इसके अंदर इकोनॉमिक्स के हंड्रेड क्वेश्चंस आए थे और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी आपकी थी। पहला जो क्वेश्चन था आपका वो ये था कि the law of demand is dash while elasticity of demand is dash phenomena, कि मांग का नियम और मांग की मूल्य सापेक्षता ये किस तरह का आपका फिनोमिना है। फर्स्ट ऑप्शन है क्वांटिटेटिव क्वांटिटेटिव, सेकंड ऑप्शन है क्वालिटेटिव क्वालिटेटिव, थर्ड ऑप्शन है quantitative and qualitative, fourth option है क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव। अब आप लोगों को पता है कि हम दो कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, एक हम लॉ ऑफ डिमांड पढ़ते हैं जब इकोनॉमिक्स स्टार्ट होती है, एक हम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड पढ़ते हैं। तो आप लोगों को पता है कि लॉ ऑफ डिमांड सिर्फ हमें ये बताता है कि प्राइस कम हो गया तो डिमांड बढ़ जाएगी, लेकिन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आपको हमेशा ये बताता है कि अगर प्राइस में चेंज हो रहा है, जित-, कितने परसेंट से प्राइस में चेंज हुआ उससे डिमांड में कितने परसेंट का चेंज आएगा। ये आपको एक एग्जैक्ट नंबर में मात्रा बताता है, लेकिन लॉ ऑफ डिमांड आपको सिर्फ एक डायरेक्शन तो बता देगा कि प्राइस कम हो गया तो डिमांड बढ़ गई, लेकिन किस अमाउंट से बढ़ी ये आपको कभी पता नहीं चलता। तो हम यहाँ क्या समझ सकते हैं कि लॉ ऑफ डिमांड तो हमारा एक क्वालिटेटिव एस्पेक्ट को बताता है, लेकिन इलास्टिसिटी में हमारे डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूलेज होते हैं, उन फॉर्मूलेज को लगाकर हमें एक एग्जैक्ट परसेंटेज टर्म में क्वांटिटी का पता चल जाता है। तो हम क्या बोलेंगे कि लॉ ऑफ डिमांड हमारा क्वालिटेटिव एस्पेक्ट है, लेकिन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हमारा क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट्स को बताता है। ऑप्शन नंबर ए नहीं सॉरी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला क्या गया है, which of the following is represent the capital. इनमें से क्या चीज आपकी कैपिटल को रिप्रेजेंट करती है? फर्स्ट है रिवर, सेकंड है ओशन, थर्ड है फॉरेस्ट एंड फोर्थ है कैनल। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके हैं, एक आपने स्टॉक कॉन्सेप्ट पढ़ा है, एक हमने पढ़ा है फ्लो कॉन्सेप्ट। स्टॉक होता है आपका कैपिटल, जिसे हम एक पॉइंट ऑफ टाइम पर मेजर करते हैं। फ्लो होता है जिसे हम पीरियड ऑफ टाइम पर मेजर करते हैं, जो बहता रहता है, जिसमें चेंजेस होते रहते हैं। तो अब देखिए, रिवर फ्लो है, ओशन भी आपका फ्लो है, कैनल भी आपका फ्लो है, इसमें चेंजेस होते रहते हैं। तो ये तो आपके फ्लो कॉन्सेप्ट है। बचा आपका फॉरेस्ट। फॉरेस्ट कैपिटल के लिहाज से भी आपकी एक संपत्ति है, तो यहाँ पर कैपिटल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो फॉरेस्ट आपका राइट आंसर है। अगर आप स्टॉक के कॉन्सेप्ट से देखो तब भी आपका फॉरेस्ट ही राइट आंसर होगा, क्योंकि इसे हम एक पॉइंट ऑफ टाइम पर मेजर कर रहे हैं। अगर ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से भी आ जाता है तो हमने फ्लो और स्टॉक कॉन्सेप्ट से भी इसको देख लिया और कैपिटल के कॉन्सेप्ट से भी हमने इसको देख लिया। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, प्रोडक्शन फंक्शन किस तरह का रिलेशनशिप आपका बताता है। पहला है फंक्शनल रिलेशनशिप किसके बीच में, कॉस्ट और रिवेन्यू के बीच में, इनपुट एंड आउटपुट के बीच में, इनकम एंड एक्सपेंडिचर के बीच में एंड डिमांड एंड सप्लाई के बीच में। अगर हम यहाँ पर प्रोडक्शन फंक्शन की स्टेटमेंट लिखें तो हमारा क्या होता है, आउटपुट होता है। Output is the function of हमारा क्या होता है, लेबर होती है, कैपिटल होती है। अगर हमारे पास टेक्नोलॉजी होती है तो यहाँ पर बाहर हमारे पास ए टेक्नोलॉजी होती है। तो आपको क्या समझ आया, ये आपका प्रोडक्शन फंक्शन है। तो प्रोडक्शन फंक्शन आपका हमेशा क्या रिलेशनशिप बताता है कि आपके जो इनपुट्स हैं, जो आपके संसाधन हैं और जो आपका आउटपुट है, उनके बीच में क्या संबंध है, ये आपका प्रोडक्शन फंक्शन रिप्रेजेंट करता है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, short run production function is represent by. Short run में जो प्रोडक्शन फंक्शन होता है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है रिटर्न टू स्केल से, सेकंड ऑप्शन है लॉ ऑफ डिमांड से, थर्ड ऑप्शन है लॉ ऑफ वेरिएबल फैक्टर से, फोर्थ ऑप्शन है ए एंड सी। आप लोगों को पता है शॉर्ट रन टाइम की इतनी कम अवधि होती है कि हमारे पास जितने भी संसाधन होते हैं सारे फिक्स होते हैं। बाकी हमारे पास लेबर ही एक ऐसा फैक्टर होता है जिसमें चेंज कर कर हम प्रोडक्शन को बढ़ाते भी हैं, घटाते भी हैं और कांस्टेंट भी रखते हैं। तो आपको क्या समझ आया कि शॉर्ट रन में हमारा जो प्रोडक्शन फंक्शन होता है वो सिर्फ वेरिएबल फैक्टर पे डिपेंड करता है और वेरिएबल फैक्टर की वजह से हमारा शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन भी रिप्रेजेंट होगा किससे, लॉ ऑफ वेरिएबल फैक्टर से। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है? अगले क्वेश्चन में बोला गया है which of the following statement best describe the law of variable factor. अभी हमने क्या बात की थी, लॉ ऑफ वेरिएबल फैक्टर के बारे में बात की कि शॉर्ट रन में हमारे उत्पादन के सारे के सारे संसाधन क्या होते हैं, फिक्स होते हैं। एक लेबर ही ऐसा फैक्टर होता है जिसमें चेंज कर कर हम प्रोडक्शन को बढ़ाते भी हैं, कांस्टेंट भी रख सकते हैं और घटाते भी हैं। अब यहाँ पर ये बताया गया है कि आपको इन स्टेटमेंट में से कौन सी statement law of variable factor को डिस्क्राइब करती है। फर्स्ट पढ़िए, keeping at least one factor constant. आपको पता है शॉर्ट रन में कम से कम आपका एक फैक्टर तो कांस्टेंट रहता है, और उसके बाद किसके साथ रिलेशनशिप दिखाया गया है, मार्जिनल प्रोडक्ट किसका, वेरिएबल फैक्टर का आपका पॉजिटिव होना चाहिए, राइजिंग होना चाहिए, या आपका एक फैक्टर फिर कांस्टेंट है लेकिन मार्जिनल प्रोडक्ट आपका पॉजिटिव होना चाहिए किसका, वेरिएबल फैक्टर का, बट फॉलिंग रेट से। अगला, keeping at least one factor constant, किसी एक संसाधन को स्थिर रखना है हमें, और मार्जिनल प्रोडक्ट किसका, वेरिएबल फैक्टर का आपका नेगेटिव होना चाहिए, या फिर आप एक फैक्टर को कांस्टेंट रखो, मार्जिनल प्रोडक्ट भी आपका थ्रू आउट क्या रहना चाहिए, कांस्टेंट रहना चाहिए। अगर हम लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन की बात करें तो लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन जहाँ पर सही डिफाइन होता है वो है कि जब हम अपने एक फैक्टर को कांस्टेंट रखें कम से कम शॉर्ट रन में, और जो मार्जिनल प्रोडक्ट है ना आपका, मार्जिनल प्रोडक्ट कैसे बनता है, ऐसे बनता है, तो जो आपका मार्जिनल प्रोडक्ट है वेरिएबल फैक्टर का अगर वो नेगेटिव है तो ये वाला जो सिचुएशन है ये आपकी बेस्ट डिस्क्राइब करती है किसको, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन को, क्योंकि लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन भी आपको यही बताता है कि जब हम फिक्स फैक्टर के साथ, फिक्स मान लो कैपिटल है आपकी, कैपिटल के साथ वेरिएबल फैक्टर को लगाते जाते हैं, लगाते जाते हैं, तो क्या होता है, आपके उत्पादन पर घटते जो घटते साधन के प्रतिफल जो है वो लागू होने लग जाते हैं। इसका मतलब जैसे जैसे फिक्स फैक्टर के साथ वेरिएबल फैक्टर को लगाया, आपका जो टोटल प्रोडक्ट है वो क्या होता है, घटना शुरू हो जाता है और मार्जिनल प्रोडक्ट पहले नेगेटिव होता है, फिर पहले ज़ीरो होता है, फिर नेगेटिव होता है। तो यहाँ पर आपको समझ आया कि ऑप्शन नंबर सी क्यों हमारा राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, if a firm move from one point to another on isoquant. Statement में क्या बोला है कि if a firm is move from one point to one point to other other on isoquant, which of the following will not be change. यहाँ पर मैं अगर एक आइसोक्वांट बना दूँ, आइसोक्वांट में क्या होता है, एक तरफ मान लो कैपिटल होती है, एक तरफ आपका लेबर हो गया, दो ही फैक्टर होते हैं, और ये आपका मान लो मैं कहूँ आइसोक्वांट है और ये हंड्रेड आउटपुट बना रहा है। अब ये कह रहा है जब आप आइसोक्वांट के किसी एक पॉइंट पर हैं, मान लो इस ए पॉइंट पर हैं, हम ए से मूव करके कहाँ चले गए, बी पर। जब हम ए से बी पर मूव करते हैं, इन चार ऑप्शन में से कौन सी चीज में चेंज नहीं आएगा। आपको क्वेश्चन समझ आया? वो कह रहा है एक फर्म है और वो एक आइसोक्वांट पर है, अगर वो ए पॉइंट पर है, ए से मूव करके वो बी पे चली जाती है, तो नीचे चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो इनमें से किस में बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। पहले हम क्वेश्चंस नहीं समझते, इस वजह से हमारे क्वेश्चंस गलत होते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है रेशियो जो है इनपुट का, input ratio in which the input are combined, आपका इनपुट का रेशियो चेंज हो रहा है, वो तो हो रहा है हमारा, तो इसने बोला क्या चेंज नहीं होता, नोट है यहाँ पर विल के साथ, तो रेशियो तो चेंज हो रहा है, ये तो नहीं हो सकता। लेवल ऑफ आउटपुट ये चेंज नहीं हो रहा। आप देखो जब आप ए पॉइंट पर हो तब आप कैपिटल की इतनी और लेबर की इतनी लगाकर भी सौ आउटपुट बना पा रहे हो, और जब आप बी पॉइंट पर हो तो आपने कैपिटल कम कर दिया और लेबर को ज़्यादा बढ़ा दिया, लेकिन फिर भी आप आउटपुट कितना बना पा रहे हो, हंड्रेड ही बना पा रहे हो। इससे आपको क्या समझ आया कि लेवल ऑफ आउटपुट तब चेंज नहीं होता जब हम एक आइसोक्वांट के एक पॉइंट से किसी भी दूसरे पॉइंट पर चले जाते हैं। तो यही आपसे क्वेश्चन में पूछा था, तो लेवल ऑफ आउटपुट इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, the theory of iso product. Iso product यहाँ किसको बोलते हैं, आइसोक्वांट को भी। अब यहाँ पर बोला गया है कि आइसोक्वांट में एक प्रोड्यूसर है वो कब इक्विलिब्रियम में होगा, संतुलन में कब होगा, जब कोस्ट लाइन टेंजेंट करेगी आइसो प्रोडक्ट कर्व को, कोस्ट लाइन कट करेगी आइसो प्रोडक्ट कर्व को, कोस्ट लाइन आपकी हमेशा दूर जाएगी आइसो प्रोडक्ट कर्व से, कोस्ट लाइन आपकी हमेशा बिलो रहेगी आइसो प्रोडक्ट कर्व से। अब आप लोगों को पता है हमारा एक कंज्यूमर एक प्रोड्यूसर कब इक्विलिब्रियम में होता है। हमारा प्रोड्यूसर तब इक्विलिब्रियम में होता है, ये उसकी आइसो कोस्ट लाइन होती है, ये उसका आइसो क्वांट होता है, ठीक है, ये उसकी आइसो कोस्ट लाइन, ये उसका आइसो क्वांट, जहां ये इंटरसेक्ट करते हैं, टेंजेंट करते हैं, वो उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट होता है और इसी इक्विलिब्रियम पॉइंट पर वो संतुलन में होता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है in case of decreasing return to scale, decreasing returns to scale है एंड वेरियस आइसो प्रोडक्ट कर्व, आपके डिफरेंट डिफरेंट आइसो प्रोडक्ट कर्व हैं वो सिचुएट करते हैं कहाँ पर, dash interval on the line from origin. यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल से समझाती हूँ। देखिए हमारा क्या होता है जब हमारा डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल है, मान लो एक तरफ आपने ले लिया कैपिटल और लेबर, ठीक है, हमने क्या ले लिया, एक तरफ कैपिटल ले लिया और लेबर ले लिया, दूसरी तरफ आपका आउटपुट ले लिया। तो डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल आपका क्या कहता है कि आपने जितने संसाधन लगाए हैं उत्पादन में उतनी वृद्धि नहीं हो रही, उत्पादन में उससे कम वृद्धि हो रही है। मान लो मैं कैपिटल और लेबर को ज़्यादा लगाऊं दोनों को ही, लेकिन मेरा आउटपुट थोड़े से बढ़े, ठीक है, यही तो हो रहा है, मैंने इतने सारे कैपिटल और लेबर लगाए लेकिन आउटपुट में मेरा इंक्रीमेंट थोड़ा ही आया। तो ये यहाँ पर क्या हो रहा है, मेरा डिक्रीजिंग रिटर्न्स मिल रहे हैं मुझे स्केल पर। तो यहाँ पर क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है, जब हम डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल बनाते हैं तो जो ये इंटरवल आया ना आपका ओरिजन से, ओरिजन ये है आपका, तो ओरिजन से जो इंटरवल आया ये डिक्रीजिंग रेट है, इंक्रीजिंग रेट से है, या फिर none of the above. Question समझ आ गया कि पहले आपको कैपिटल आउटपुट रेशो से डिक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल बनाने हैं। अब आपको पता है दो रिटर्न्स होते हैं, इंक्रीजिंग रिटर्न होते हैं तो आपका डायग्राम की शेप इस तरह से बनती, लेकिन आपका ओरिजिन से जो शेप बन रही है वो कैसी बन रही है, इस तरह की बन रही है। इसका मतलब आपका आउटपुट बढ़ तो रहा है लेकिन किस रेट से बढ़ रहा है, डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एट्थ क्वेश्चन में ट्रिक है, आप इसको समझो कि क्यों इसका आंसर बी है, ए नहीं है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टोटल प्रोडक्ट इज मैक्सिमम. ये वाला क्वेश्चन हमने कितनी बार किया हुआ है, हमने एस्टेट में किया, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में किया। जब आपका टोटल प्रोडक्ट क्या होता है, मैक्सिमम होता है, तब हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होता है, ये तो हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा जीरो होता है। तो यहाँ पर आपका option number D right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, long run is relate to the period. Long run का मतलब क्या है कि बहुत लंबा टाइम, या जिसमें फिक्स और वेरिएबल फैक्टर दोनों एग्जिस्ट करते हैं, या फिर सारे के सारे संसाधन वेरिएबल हो जाते हैं, या फिर सारे फैक्टर फिक्स रहते हैं। अब हमें पता है लॉन्ग रन इकोनॉमिक्स में मतलब कि जब हमारे जितने भी संसाधन हैं वो वेरिएबल हो जाएं, उनको हम अकॉर्डिंग टू सिचुएशन चेंज कर सकें, तभी हम उसको लॉन्ग रन बोलते हैं। यहाँ पर हमारा मतलब टाइम पीरियड से नहीं होता, यहाँ पर हमारा मतलब होता है संसाधनों में परिवर्तनशीलता आने से। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which of the following relates to the perfect competition. मतलब इनमें से कौन सी जो मान्यता है वो परफेक्ट कंपटीशन से संबंधित है। फ्यू फर्म होती है, आइडेंटिकल प्रोडक्ट नहीं। इसमें पूर्ण प्रतियोगिता में तो बहुत सारी फर्म्स होती हैं, मैनी फर्म्स होती हैं बट उनके प्रोडक्ट एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, ये भी नहीं होता क्योंकि उनका प्रोडक्ट होमोजीनियस होता है, तो सेकंड भी गलत हो गई। थर्ड में बोला गया है थोड़ी सी फर्म होती है और दूस-, एक दूसरे से थोड़ी थोड़ी डिफरेंट होती है, ये भी नहीं होता। फोर्थ पढ़िए, बहुत सारी फर्म्स होती है और आइडेंटिकल प्रोडक्ट बनाती है। बहुत सारी फर्म होती है, नंबर ऑफ फर्म्स इतनी लार्ज होती है कि मार्केट की ना तो सप्लाई को अफेक्ट कर पाती है वो और ना ही डिमांड को अफेक्ट कर पाती हैं। तो बहुत सारी फर्म है और आइडेंटिकल प्रोडक्ट है, यही आपकी परफेक्ट कंपटीशन की करैक्टरिस्टिक्स है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in a long run, long run के अंदर परफेक्ट कंपटीशन के अंदर एक फर्म क्या अर्न करती है? Super normal profit, loss, normal profit या ऑल ऑफ द अबव। अब आपको पता है लॉन्ग रन समय की इतनी लंबी अवधि होती है कि कोई भी फर्म जो लॉस उठा रही होती है वो अपना मार्केट से बाहर चली जाती है और अगर मार्केट में प्रॉफिट हो रहा होता है तो नई फर्म एंटर कर जाती है। तो लॉन्ग रन में परफेक्ट कंपटीशन में फर्म को सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट ही मिलते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर क्वेश्चन ये होता कि शॉर्ट रन के अंदर, तो शॉर्ट रन के अंदर आपका सुपर नॉर्मल प्रॉफिट भी होता है, नॉर्मल प्रॉफिट भी होता है, लॉसेस भी होते हैं, तो तब हम डी के साथ जाते हैं। लेकिन इन्होंने यहाँ पर लॉन्ग रन बोल दिया, तो लॉन्ग रन में सिर्फ फर्म को नॉर्मल प्रॉफिट्स होते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in the case of monopoly, monopoly के अंदर क्या विशेषता होती है? फर्स्ट ऑप्शन ये आपका राइट है कि कोई क्लोज सब्सटीट्यूट मार्केट में अवेलेबल नहीं होता, ठीक है, और एक ही फर्म होती है, वही फर्म होती है, वही इंडस्ट्री होती है, मार्केट पर पूरा कंट्रोल उसका होता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अभी मैंने आपको बताया थर्टींथ क्वेश्चन में से वही क्वेश्चन फोर्टीन आया हुआ है। मोनोपोली क्या होती है? वही एक फर्म होती है, वही इंडस्ट्री होती है, अकेला ही बंदा एक फर्म मान लो उसको, उसी को इंडस्ट्री मान लिया जाता है, कोई फर्म और इंडस्ट्री में कोई डिफरेंस नहीं होता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which of the following statement is true, कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? परफेक्ट कंपटीशन में industry there are few firm, perfect competition में बहुत सारी फर्म होती है, फ्यू फर्म तो नहीं होती। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में एंट्री करने में बैरियर है, नहीं, कोई भी फर्म आना चाहे आ सकती है। परफेक्ट कंपटीशन में प्रोडक्ट एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, बिल्कुल भी नहीं। अभी हमने बात किया कि परफेक्ट कंपटीशन है, आइडेंटिकल प्रोडक्ट होता है, मैनी फर्म्स होती हैं। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में firm downward sloping demand curve को फेस करती है, ये बात सही है। आपको पता है कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में फर्म का ये ए आर होता है एंड ये फर्म का एम आर होता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आपसे मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता की विशेषता पूछी गई है। फर्म प्रोड्यूस आइडेंटिकल प्रोडक्ट, आपको पता है कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन क्या होती है, फर्म्स तो बहुत सारी होती है लेकिन हर एक का प्रोडक्ट दूसरे से डिफरेंट होता है। जैसे लक्स की साबुन और डव की साबुन है तो दोनों ही साबुन, लेकिन दोनों के प्रोडक्ट आइडेंटिकल नहीं है, रंग में, रूप में, शेप में, डिज़ाइन में एक दूसरे से अलग जो है ये प्रोडक्ट बनाते हैं। तो firm identical product monopolistic competition में नहीं बनाती। वेरी फ्यू फर्म होती है और एक पर्टिकुलर टाइप का प्रोडक्ट बनता है, ये भी गलत है। अभी हमने कहा बहुत सारी फर्म होती है और हर एक का प्रोडक्ट डिफ्रेंशिएशन होता है। जैसे मैंने कहा डव और लक्स दोनों ही साबुन है, लेकिन दोनों में कुछ ना कुछ डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। एंड ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है national income is represented by. अगर हमें नेशनल इनकम को रिप्रेजेंट करना है तो आप GNP at factor cost represent करते हो, NDP at factor cost represent करते हो, NNP at market price represent करते हैं, या net national product at factor cost. हम अपनी नेशनल इनकम को फैक्टर कॉस्ट के हिसाब से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर एनएनपीएफसी आपका नेशनल इनकम को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, to arrive at factor cost from market price, कि आप मार्केट प्राइस में हो, आपको किसमें जाना है, फैक्टर कॉस्ट में, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको हमेशा याद रखना है कि अगर आप मार्केट प्राइस में नेशनल इनकम को काउंट कर रहे हो, नेशनल इनकम को मार्केट प्राइस पर आपको दे रखी है, आपको इसे साधन लागत पर जाना है, तो आपने क्या करना है, क्योंकि फैक्टर कॉस्ट में गवर्नमेंट सब्सिडी दे देती है, इसीलिए हम सब्सिडी को कर देंगे हमेशा ऐड और टैक्सीज कर देते हैं हम क्या, माइनस। देखो यहाँ पर भी यही है कि हम इनडायरेक्ट टैक्स को तो माइनस कर देते हैं और फैक्टर कॉस्ट पे जाने के लिए सब्सिडीज को ऐड कर देते हैं, और यही एक मेथड है जिससे आप मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट पर जा सकते हैं। ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आया हुआ था, तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, to get the gross value from net. आप ग्रोस वैल्यू पर है, मतलब सकल उत्पाद है आपके पास, उससे आपको नेट में जाना है, तो आपको क्या माइनस करना पड़ेगा? तो आप लोगों को पता है, ये भी आपके ट्वेल्थ के फॉर्मूले से ही आया हुआ है, ग्रोस से आपको नेट वैल्यू में जाना है, तो जो आपका डेप्रिसिएशन होता है ना, उसको क्या कर देते हैं हम, इसमें से माइनस कर देते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है डेप्रिसिएशन को आप किस नाम से जानते हो? टूट फूट पर किया जाने वाला खर्च, wear and tear expenditure, capital consumption allowance कि आपने पूंजीगत वस्तु को यूज की उसका खर्च, फिक्स कैपिटल का कंजप्शन। तो आप क्या है डेप्रिसिएशन को इन सब नामों से जानते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, लॉ ऑफ डिमांड इंप्लाइज, मांग का नियम क्या कहता है? हमें पता है मांग का नियम कहता है अगर प्राइस बढ़ेगा डिमांड कम हो जाएगी, प्राइस घटेगा तो डिमांड बढ़ जाएगी। अब हम ऑप्शन ढूंढते हैं। पहले में बोल रहा है प्राइस फॉल, डिमांड इंक्रीज, ये तो बात सही है। सेकंड में बोल रहा है प्राइस कर गया फॉल, डिमांड कर गई डिक्रीज, गलत है ये। थर्ड देखिए प्राइस इंक्रीज डिमांड इंक्रीज, तो ये तो लॉ ऑफ डिमांड कहता ही नहीं है। फोर्थ में देखिए as price rise quantity rise, गलत है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर आपका लॉ ऑफ डिमांड को बता रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, cross elasticity of complementary goods is. Complementary goods आपको पता है वो वस्तुएं होती हैं जो मिलकर एक वस्तु की डिमांड को पूरा करती है, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स जैसे कि मक्खन और ब्रेड, ब्रेड और मक्खन, ठीक है, दो, दोनों कॉम्प्लीमेंट्री है, दोनों एक साथ ही खाया जाएगा। तो अगर एक की डिमांड, एक का प्राइस बढ़ेगा, अगर मक्खन का प्राइस बढ़ता है तो मक्खन के साथ क्या खाया जाता है, ब्रेड अगर हम खाते हैं तो हम क्या करेंगे, डिमांड किसकी घटा देंगे। अगर प्राइस देखो यहाँ पर मक्खन का बढ़ा, प्राइस किसका है, मक्खन का, तो हम डिमांड किसकी डिक्रीज कर देते हैं, हम डिक्रीज डिक्रीज कर देते हैं डिमांड किसकी, ब्रेड की, क्योंकि ये कौन सी गुड्स हैं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हैं। एक का हम प्राइस लेते हैं, दूसरे की हम डिमांड लेते हैं। तो यहाँ पर हमसे यही पूछा क्रॉस इलास्टिसिटी कॉम्प्लीमेंट्री गुड जो पूरक वस्तुएं होती हैं उसमें क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कैसी होती है, नेगेटिव होती है, क्योंकि एक का प्राइस दूसरे की डिमांड को अफेक्ट करेगा। तो मक्खन का प्राइस बढ़ेगा तो हम ब्रेड नहीं लेंगे क्योंकि ये दोनों पूरक वस्तुएं हैं। तो यहाँ पर एक रिलेशनशिप हमें पता है निकल कर आया, वो क्या नेगेटिव रिलेशनशिप निकल कर आया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, if decrease in price of one good, एक गुड का प्राइस गिर जाता है, अनदर गुड की डिमांड इंक्रीज हो जाती है, डिमांड इंक्रीज हो जाती है किसी दूसरी गुड की, तो वो गुड किस तरह की है। अब ये भी किस तरह का डिमांड है, क्रॉस इलास्टिसिटी पूछ रहे हैं। अब यहाँ पर जैसे टी और कॉफ़ी को ले लो, टी का प्राइस, चाय की कीमत, कॉफ़ी की क्वांटिटी, क्या बोल रहे हैं, अगर चाय की कीमत बढ़ जाती है, चाय की कीमत बढ़ गई, पहले पाँच रुपए की चाय आती थी, अब चाय की कीमत बढ़कर दस रुपये हो गई। दूसरी गुड कॉफ़ी की क्वांटिटी इंक्रीज कर जाती है, चाय की कीमत बढ़ेगी तो हम कॉफ़ी की तरफ शिफ्ट हो जाएँगे। तो इन दोनों में कैसा रिलेशनशिप है इन दोनों गुड्स में, तो ये दूसरे एक दूसरे की सब्सिट्यूट गुड्स हैं, क्योंकि हम चाय का प्राइस ज़्यादा है तो हम कॉफ़ी पी लेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आज हम 23 क्वेश्चन पर रोकते हैं। आने वाली जो आने वाली वीडियोस आपको जल्द मिलती रहेंगी। हम बहुत जल्दी इस क्वेश्चन पेपर को कंप्लीट कर देंगे। अब हम काफ़ी लंबे टाइम का गैप नहीं देंगे वीडियोस में और अपनी प्रैक्टिस ऐसे ही जारी रखेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you so much for watching this.